नमस्कार, मैं हूँ निवेदिता। साल 2022 तक भारत का बेटा या बेटी अंतरिक्ष में जाएँगे, ऐसा कहना था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का लाल किले की प्राचीर से भारत के बहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर। इसी मिशन को आगे बढ़ाते हुए अब इसरो तेजी से इस पर काम में जुट गया है। मिशन के तहत अंतरिक्ष यात्रा पर जाने वाले चार भारतीय ट्रेनिंग लेने के लिए रूस जाने वाले हैं। ट्रेनिंग के लिए भारतीय वायुसेना ने जिन पायलट्स को सिलेक्ट किया है, उनके खाने पीने का सामान भी तैयार कर लिया गया है। यानी कि गगनयान मिशन पर जाने वाले चार भारतीयों को स्पेस में क्या-क्या खाने के लिए मिलेगा, उसके लिए एक मेन्यू तैयार कर लिया गया है। मैसूर स्थित फूड रिसर्च लेबोरेटरी ने विशेष वैज्ञानिक प्रक्रिया से भोजन और पेय पदार्थों को तैयार किया है। पहली बार सामने आए food menu के मुताबिक गगनयान में सवार होकर अंतरिक्ष यात्रा पर जाने वाले भारतीय गगनयात्रियों को egg rolls, veg rolls, idli, मूंग की दाल का हलवा और वेज पुलाव दिया जाएगा। इसके अलावा गगनयात्री अपने साथ तरल पदार्थ के रूप में पानी और जूस ले जा सकेंगे। गगनयान में खाना गर्म करने के लिए हीटर की सुविधा भी गगनयान मिशन पर जाने वाले यात्रियों को मिलेगी। और क्योंकि स्पेस में पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण क्षमता कमजोर हो जाती है, इसलिए विशेष तरह के बर्तन भी तैयार किए गए हैं, जिनमें अंतरिक्ष यात्रा पर जाने वाले लोगों के खाने पीने का सामान रखा जाएगा। और क्योंकि इसरो को इस मिशन को 2022 तक पूरा करना है, तो इसके लिए इसरो जी जान से जुटा हुआ है। अब देखिए, अंतरिक्ष यात्रियों के लिए खाने पीने की भी व्यवस्था कर ली गई है। गगनयान मिशन भारतीय मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन होगा, जिसके जरिए पहली बार इसरो भारतीयों को अंतरिक्ष में सात दिन के लिए भेजेगा। इसके लिए चार भारतीयों की चयन प्रक्रिया को भी पूरा कर लिया गया है। इंस्टीट्यूट ऑफ एरोस्पेस मेडिसिन में भारतीय वायुसेना ने एक पूरी प्रक्रिया के तहत अंतरिक्ष पर जाने के लिए चार भारतीयों को चुना है। माना जा रहा है कि इस मिशन में 10 करोड़ रुपए खर्च होंगे। मिशन पर जाने वाले यात्री अलग-अलग तरह के माइक्रोग्रेविटी टेस्ट को अंजाम देंगे। बता दें कि राकेश शर्मा देश के पहले अंतरिक्ष यात्री हैं, जो 2 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को रूस के सोयूज टी इलेवन में बैठकर अंतरिक्ष यात्रा पर गए थे। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला होने का गौरव कल्पना चावला को मिला था। 15 अगस्त साल 2018 को लाल किला से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया था कि भारत आने वाले समय में स्पेस के क्षेत्र में मजबूती से कदम बढ़ाएगा। भारत 2022 में अपने किसी बेटे या बेटी को अंतरिक्ष में भेजेगा। पीएम मोदी ने ही इस अभियान को गगनयान नाम दिया था।
आज इस लाल किले की प्राचीर से मैं देशवासियों को एक खुशखबरी सुनाना चाहता हूं। हमारा देश अंतरिक्ष की दुनिया में प्रगति करता रहा है, लेकिन हमने सपना देखा है, हमारे वैज्ञानिकों ने सपना देखा है, हमारे देश ने संकल्प किया है कि 2022 जब आजादी के 75 साल होंगे तब, या हो सके तो उससे पहले आजादी का 75 साल मनाएंगे, तब तक मां भारत का कोई संतान, चाहे बेटा हो या बेटी, कोई भी हो सकता है, वे अंतरिक्ष में जाएंगे, हाथ में तिरंगा झंडा लेकर के जाएंगे। आजादी के 75 साल के पहले इस सपने को पूरा करना है। मंगलयान से लेकर के भारत के वैज्ञानिकों ने जो अपने ताकत का परिचय करवाया है, अब हम मानव सहित गगनयान लेकर के चलेंगे। और ये गगनयान जब अंतरिक्ष में जाएगा, हिंदुस्तानी लेकर के जाएगा, हिंदुस्तान के वैज्ञानिकों के द्वारा हुआ, हिंदुस्तान के पुरुषार्थ के द्वारा हुआ होगा, तब विश्व के अंदर हम चौथे देश बन जाएंगे जो मानव को अंतरिक्ष में पहुंचाने वाले बन जाएंगे।